तो अगर हमें WordPress की वेससाइट को होस्ट करना है तो उसके लिए एक free domain नहीं नहीं था अपना है hyperphp.com के नाम से आपको यहाँ आना है Google का लिजेगा इसको यहाँ से आपको sign up for free hosting option मिलेगा यह link मैं आपको copy करके दे रहा हूँ यूजर नेम जो आप यहाँ पर डिफाइन करेंगे वो आपकी website का नेम बनेगा आपकी website का नेम बनेगा arena.hyperphp.com क्योंकि एक free account आपको यहाँ से होता है पासवर्ड जो आप रखना चाहें email id जिसको पर आपको इसके credentials रेसीब करने है site की category आपको यहाँ से मिल जाएगी किस तरह की site आप बना रहे हैं इसके लिए so आप चूज कीज़ेगा personal language आप यहाँ से English चूज कीज़ेगा होगा यहाँ पर एक mail रेसीब होगा इस तरह से hosting activation तो हमने एक अपना बनाया था arena pv के नाम से arena pv.hyper php.com so आपके पास account activation का एक mail आएगा generally यह mails होता है spam हो जाता है आपको spam से निकाल लेना इसको तो हम लोग spam से निकालने के लिए क्या करते है तो क्या होगा कि वो आपको star के अंदर यहां पर दिख जाएगा तो जैसे आप इस link को activate करेंगे तो उसके बाद next step क्या रहेगा आपके पास account के जो details होगी वो इस तरह से mail होके आजाएगे अपने आप तो जब आपके पास अपने details receive हो जाएगे तो यहां से आपके option मिलता है नेचे cpanel url cpanel stand for control panel आपने control panel में लॉग इन कर लेना है इस तरह से और लॉग इन करने के बाद जो भी आपके username and password है वो आपने आपर पुट कर लेना है लॉग अपने आपके बाद लो आपके झाना है कर लेकर यहां से लॉग इसके अंदर लोग इन करने忙 कर लेकर लिए यहां से यूजर नीम , यहां से पसवर्ड और यहां से पडिए है सो जैसे हम लोग जैम के अंदर काम करते है न और बहाँ पर हमें एक फोल्डर मिल जाता है htdocs के नाम से वैसे ही यहाँ पर आप यहाँ से दिखेंगे तो मिलेगा आपको file manager, file manager में जो हम लोग यहाँ से click करेंगे तो यहाँ से हमें यह देखिए htdocs का फोल्डर दिखाई देगा और इसके अंदर लाके हमें अपनी website को host करना होता है तो क्या करेंगे हम लोग यहाँ से नीचे आएंगे scroll down करते हुए यहाँ पर आपको एक option मिलता है software clues apps installer यहाँ पर आपने click करना है click करने के बाद आपको यहाँ पर option दिखाई देगा है कि आपने क्या चीज इंस्टाल करना है आपर जैसे wordpress, jumla, avante kart ऐसे दुनिया जान की चीज आपको यहाँ पर दिखेंगी so हमें जो basically यहाँ पर install करना है वो है wordpress so click on install so यहाँ पर आप notice करेंगे कि wordpress के so many versions यहाँ पर available हैं जो कि आप यहाँ drop-down key-through भी देख सकते हैं ठीक है so अभी जैसे कि latest slash 6.5.4 offline में आप लोगो ने देखा हुआ है already ठीक है तो हमें कुछ उस तरह किस पर ही काम करना है तो क्या करेंगे यह से latest अभी क्या है कि arena pv के अंदर मेरा already अभी एक जो है install हो रख रहा है arena pv.hyper.phpgram आपको open करके दिखाता हूँ तो यहाँ पर मेरी एक site अलड़ी होनी जीए यह देखिए है यहाँ पर कुछ डलाव है यहाँ पर content so हम यहाँ पर एक folder बना कर उसके अंदर host करनेंगे site को तो आपने क्या करना है installation के time पर यहाँ से आप choose करेंगे website का जो हमारा option है का choose protocol तो आज की date में किसी भी website के आगे जब लोग देखते हैं तो www. नहीं होता है सीधे आपकी website का domain name होता है तो हमें यह सब नहीं चाहिए हम लोग क्या लिखेंगे आपर जैसे यहाँ लिखा रहे है arena pv.hyperps.http.ww. कुछ नहीं आ रहे है तो आप क्या करें इसमें installation के time पर यह देखिएगा कि अगर आपने ssl buy किया हुआ है तो https अगर नहीं किया है तो http तो हमारे पास http ही है अभी क्योंकि यह free account है arena pv. किस folder में हम लोग बनाना चाहरे है तो जैसे मैं यह आपर लिख देता हूँ south x हमने एक directory बनाया है इस directory के अंदर आपको अपको अपनी website को चलाना है तो हमारे लिखा रहे है your installation url is this इसके बाद website का name आपने क्या रखना है username आप क्या रखना चाहते है वह आप यहां जाके define कर लेंगे और अपना यह यहां से copy करेंगे आप और यहां से wordpress installation के अंदर आपके हम इसको define कर लेंगे username and password क्या रखने वाले वो define करेंगे तो password यहां पर already available है इसको copy करेंगे password ऐसा ही होना चाहिए आसान कोई password नहीं वनाना है नहीं तो दिक्कत आ रही है फिर आपको इसके बाद यहां पर यह सब चीजे set करने के बाद आपको यहां से मिलता site का name क्या रखना है इसके इलाबा आपको यहां से मिलेगा site का language नीचे आएंगे यहां से advance option जिसमें auto upgrade wordpress plugin wordpress theme इन सबको हमने बंद रखना है do not auto upgrade जब तक हम ना चाहिए तब तक upgrade ना हो इसके बाद यहां से आप कौन सी theme इंस्टॉल करना चाहते है वह आप यहां से theme चूज करेंगे इसके अंदर यह सारे चीज़े और admin का email क्या रहेगा तो जैसे मैंने अपना email यहां पर define क्या अभिशे at bestanimation.school.com so यह सब अपना set है यहां से हम लोग click करेंगे install एक बाद चेक के लिए थे connection was lost लिखा रहे है connection चला गए है द्वारा से try कीजिए और यहां से install हमने डारेक्टिव ने define की थी subtext यहां से ही सारी चीज़े set admin password जो हमने यहां define क्या था वो था यह और यहां से install तो यह देखो हमारा इस तरह से wordpress रहे हो install होना start हो जाता है आपर mention this may take 3-4 minutes but within a minute फटा-फटा से install हो जाता है तो यह देखिया आपका live wordpress install हो चुका है तो यह हमारी root directory बट अभी मेरे पास दूसरा account नहीं है तो मैं इसी के अंदर एक और folder होना के install कर रहा हूं तो आप यहां देखें कि जब मैं इसको click करूंगा तो हमारा south text वाला wordpress start हो चुका है देखो और इसके अंदर आप यहां से WP admin लिखके सके अंदर login मगारा भी कर पाएंगे यह देखिये यह अपना dashboard open हो गया आवाज आरी है ना सभी को तो online और offline में कोई भी आपको difference पता नहीं चलेगा यह बिलकुल similar ही चीज़े आप दिखाई देने वाली है अब शयद last class में में आपको बताया था या नहीं कि जब ही हम लोग कुछ wordpress वगर इंस्टॉल करते हैं तो हम लोग अपनी information को hide कैसे करें बताया था क्या नो तो जैसे क्या होता है कि एक अपना plugin आता है WP Theme Detector सो यह plugin क्या करता है आप जिस भी अपने competitor का पता लगाना चाहते हैं कि वह किस तरह की theme बगर का यूज कर रहा है तो आप उसका name यह पर define करके पता लगा सकते हो जैसे कि अगर मैं आपर Trend India 24 पर search करता हूँ यहां से सो हमें इस website में कौन सा theme कौन सा plugin यूज हो रहा हमें सब कुस पता लग जाएगा तो यह तू बता दिया ना तो आज हम live यह देखेंगे कि हम अपनी website के अंदर यह चीजे कैसे हाइड करते हैं तो चलिए सबसे पहली चीज़ जब हमारा wordpress install होगा तो उसके बाद में हमें यह पर install करना है theme theme आप यहां पर ऐसे भी डाल सकते हैं या फिर जो हमारा file manager होता है online file manager htdocs south text का folder इसके अंदर wp content यहां से theme यहां भी जाके हम तो डारेक्ट अपनी theme डाल के आ सकते हैं पर फिलाल हम यह चीज़ front end के थूँ प्रसीड करेंगे तो यहां यह add new theme upload theme choose theme फिलाल हम db को ही इसमे डॉप करेंगे तो find करेंगे download folder के यहां db where is db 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 yes and click on install and click on install जाएगा इसके अंदर तो यहां पर एक message return हो रहे theme install successfully तो अगर हम लोग यहां पर file manager में आते हैं इसको back करते हैं और फिर से यहां पर आते हैं तो आप देखेंगे db folder आ रहे हैं तो सबसे पहला step यह कि हमें जिस भी client के लिए काम करें जो भी company है उस folder का यानि theme का name उसके नाम से replace करना है हमने इसको south text के नाम से replace किया ऐसा करने से क्या होगा यहां पर south text लिखा नहीं आएगा यह अभी भी db ही लिखा आएगा हम चाहते हैं यह भी यहां पर change हो जाए तो आपको इसी में option मिलेगा enter करिए का अंदर एक option आता है style के नाम से style.css आपने इस file को edit कर लेना है तो यहां पर आप देखेंगे theme का name जो है वो है dv हम इसको लिख देते हैं फिलाल आपको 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 सूथ ग्साम्पल आपको आपको माम आपको यहां सब लोग मेजर जितनी मी इन्फोर्मेशन है सबको इस तरह से मॉडिफाई कर लेंगे अखो यहां पर आई है और यहां से सेव करेंगे आई क्लोज अभी हम यहां पर रिफ्रेश करेंगे तो आप जेकेंगे हमारी थीम का नेम साउट एक्स हो चुका है इसके अंदर और किलिक करेंगे तो यहां पर सारा चीज़े चेंज हो चुकी है इसके नर स्क्रीन शॉट किस तरह से हम लोग रिफ्लेश करते हैं यह भी हम लोग सीख चुके हैं यहां सबको स्क्रीन शॉट के नाम से एक फाइल दिखाई देगी इसमें यह देखिए इसको रिनिम करिए स्क्रीन शॉट डिफॉल्ट और यहां पर हम नहीं में इस डाउन्वोड कर लेंगे लिखेंगे अरिना अनिमेशन इंडिया फ्डेश फ्ट्वल लेखेंगे अजिए फ्ट्वर लेखेंगे अजिए झाल झाल यह गवाद वाला झाल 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 तो यहां से मारा हाई क्वालिटी है इसकी छोड़ा जाएगा इस तरह से झाल झाल 880 वाई 660 का आपने यहां से बनाना है क्रिएट पर क्लिक करना है अब इसको छोड़ा करिए क्रिएट झाल यहां से इसको में लोग करेंगे एक्सपोर्ट आइज जेपीजी इसका फाइल टाप चेक करेंगे इसका फाइल टाप क्या है जेपीजी या पी एनजी यहां पर जेपीजी है तो जेपीजी रख लेते हैं और इसका नेम है स्क्रीन शाट इसका अपने इस इमेज को यहां से इधर अपलोड करना है और इसका रिनेम कर देंगे यहां से इस तरह से तो जो अपने थीम के अंदर आके यहां पर रिफ्रेश्च करेंगे न तो आपका नया वाला जो आपने स्क्रीन शॉट लगाया वो यहां पर इंप्लिमेंट होगा तो अगर हम लोग यहां से विजिट साइट करते हैं और कंटोल यू प्रेस करते हैं और यहां पर फाइंड करते हैं थीम तो भी आप नोटिस करेंगे यहां अपना थीम का नेम लिखा रहा होगा देखो तो यहां लिखा रहा है ट्वंटी ट्वंटी फॉर पता चला है तो हम नहीं चाहते कि हमारा इस तरह से लिखावा इसके इंदर यहां से अक्टिवेट करेंगे अपनी नई थीम यहां पर जाकर करेंगे रिफ्रेश प्रेस करेंगे कंटोल यू और यहां पर सच करेंगे थीम तो सेम जगा पर चेक करेंगे क्या लिखा रहा है तो हमारी थीम का नीम क्या लिखा रहा है नोडिस करेंगे आप लोग साउटेक्स लिखा रहा है इस तरह से ठीक है अब हम चाहते हैं कि हमारी इंफोर्मेशन जो है किसी को पता ही ने चले हमने क्या यूज किये यहां पर आके हम लोग सर्च करते हैं अरिनापीवी.hyberpsp.com साउटेक्स तो हमें आपर एक एरर आना चाहिए कि भी शेल लेकिन अ EPA करते हैं सुपध सेलाइक दो करते हैं मिट्स क्या हमें थीज कर दिया तो हम शेली तो आपके और आपकशएट की नहीं केवारे में नहीं पता लगा पाएंगे तो यह काम आपने करने हैं और अगर आप चाहते हो कि आपका नहीं महा लिखवाए तो वर्डप्रेस पर जाके अपना अकाउंट बनाके वर्डप्रेस पर अपने थीम अपलोड करके फिर आपने अपना URL वह आला डालना है उससे क्या होगा फिर आपको महाँ पर आपके अपने नाम से थीम का रिटन आएगा मैसेज तो यह पार हमने देखा इसके बाद थीम को एक्टिवेट करेंगे तो बिल्डर का एक उप्शन ही आ रहता है एडवांस यह हमने यहां से सेव कर लेना है अपडेट में आएंगे इसका API का यूजर नेम और की यहां डालके इसको पर्मनिंट करेंगे अब जो भी अपडेट आएगा इसका वो आपको अपडेट में आकर यहां पर पता चलता रहेगा प्रिशन है फिलाल अभी कोई अपडेट नहीं है इसके बाद आप यहां से जो हमने आपर एडिटिंग की थी थीम फाइल एडिटर आपको यहां भी मिलेगा आपको लगता है नहीं मेरे को कुछ इसमें चेंजिस करने हैं तो आप यहां से लाके फिर से चेंजिस अगरा कर सकते हैं यह देखो फाइल अपने वाई से मोपन हो रिए आपर नेक्स अब हम लोग यह सीखेंगे की ओफ-लाइन वेफ-साइट का कोई कंटेंड अगर में लाइव लेका आना है तो कैसे आएगा तो उसके लिए हम यहां से उपन करेंगे अपना ड्राइव हमारा जो काम चल रहा है वो सी ड्राइव से चल रहा है एच्टी डॉक्स और अरीना का फोल्डर तो सबसे पहले जैंप लाउंच करेंगे अपना इसके बाद अड्मिन लाउंच करेंगे यहां लिखेंगे अरीना थोड़ा वेट करेंगे लोगिन करेंगे अपना ड्राइव कि बीख ड्राइव जन् fluff बीख पना अस्वा श्राइव पस्वोरे की पस्वोर्ड एा लोग बाधर नागल कुछ फिर्ण लागल इने मॉंग लॉग बाधर को बाधर बाधर किसा दूबर यह कि एलॉग लॉग अज़ प्रीट लॉग अगप होग लॉग इंग बाधर नागल, को अभूग अभार इतिये लॉग वी तुछिए एक निया पेज बनाईए तो यहां पर जैसे ऐलिमेंटर का है अगर ऐलिमेंटर से पेज बना रहे हो तो लाइब आपको ऐलिमेंटर इंस्टॉल के रखना है तो हमने चाहथ एक वर डिफाइन किया होगा wordpress वो देख लेता है थीम माईए अपिरेंस अक्टिवेट करेंगे अपना थीम वो लेँOutर henएए वो दो सम देख लेख वो पिर विर वर अपिरेंस ने स्ट्ट आपको isव जोफ दोब даже वाजर किया है कि हम माईए जो सम सुखमें जो द दो दाना टुआ एपको विर द्स विरेंस दोल दुआस वो भाव खसाब का देख від। पेज माएंगे, अल पेज़, एक नेया पेज मनाएंगे, आपर, पेज़, आपर, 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 आपर start building अभी हम लोग यहाँ पर एक प्रिमेट लियाउड के साथ जाते है यहाँ से एक homepage और यूस लेयाओट यहां से पेट को प्रिव्यू करेंगे एक नेम दे दोसको डेमो इसका हम लोग इसको प्रिव्यू करेंगे यहां से कुछ हमारा पेज ओफ-लाइन रेडी है अब यह पेज महा लेजे कि आपने इसका से पूरी एक वेबसाइट बनाकर रेडी कर लिए और आपको यह अब क्या है लाइव लेकर आना है इसको प्रिव्यू कर लिए और आपको इतना करने के बाद यहां सबके एक उप्चिन दिखाए जाएगा पूर्टेबिलिटी के नाम से एक्सपूर्ट एक्सपूर्ट डीविल्डर लेयाउट यह हमारा फाइल एक्सपूर्ट होगया देमो.json अब जो हमारी लाइब चल लए यह थी बहाँ है यहां पर हम लोग एक एड़ न्यू पेस करेंगे इसका हम लोग नेम रख देते हैं लाइक होम यह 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 फिस यूस्ट एडवी बिल्डर पर क्लिक बिल्ट फ्रम स्क्रेच या आपको ऑप्शन में लेका अगें पॉर्टिबिलिटी अपनी चूज़ करना इंपॉर्ट लें मैं स्केच इंपूर्ट करना इंपुर्टि एंपूर्टिबिलिट अपहर्ट सुछलन वर्टिबिलिट ओिल्टिन इंप।क्ण झाल झाल तो एंटायर स्ट्रुक्चर जुमने ओफलाइन बनाया था यहां पर लोड हो चुग है यहां समय चूज करेंगे पब्लिश अगर आप चाहते हैं है यहां से ब्लैंक एंड क्लिक उन पब्लिश पब्लिश करने के बाद आपने यहां से प्रिवी चेंजिस पर क्लिक करना है या फिर आप व्यू पेज़ पर क्लिक कर सकते हैं इस तरह से तो आप यहां देखें आपका एंटायर ओफ लाइन पेज अरीना पीबी डॉट हाई पर पीछ पी साउथ एक्स के अंदर लाइव आच पर हैं तो समझाया हमें किस तरह से ओफ-लाइन कंटेंट को लाइव लेकर आना है तो यह हुआ एक सिंगल पेज अब माल दीजिए कि आपके पास बहुत सारी नमबर और पेजिए और आप इस तरह से वन वाई वन इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं करना चाहते हैं तो हमाँ पास एक और मेथड होता है ओफ-लाइन के अंदर यह देखिए हम लोगों लोकल हुस्ट में हैं यहां पर आपको एक उप्शन मिलता है सैटिंग्स और इसके उपर आपको एक उप्शन मिलेगा टूल्स टूल्स पर किलिक करना है आपने नहीं से चूल्स करेंगे एक्स्पॉट यहां पर आपको एक उप्शन मिलता है All Contained मतलब वन यू क्लिक वितन बिलो वेड प्रेसे विल क्रेट एंग्सम्ल राइं for you to save to your computer this format which is called wordpress extended rss or wxr will contain your post page, comment, custom field category and tags once you have saved the downloaded file you can use the import function in another wordpress installation to import the content from this site so yaha par jitna bhi iski andar content hai boh sara ka sara content vera live chala jayega ठीक है, download होगा अब जो आपके live bali site होगी न, बहाँ पर आके आपने import चलाना है so import में हमारे पास चीज़े available नहीं होती है, तो जैसे यहाँ पर आप देखेंगे हमें एक चाह चीज़ चाहिए import post from rss feed, तो यहाँ पर आप देखें, import post page comment custom field categories and tags from a wordpress export file तो यहाँ से install now पर click कर दीज़ेगा now click on run importer up to 20 MB की file आप यहाँ से choose करके सारा data इसके अंदर ले सकते हो ठीक है तो यहाँ काम आपका यहाँ हो जाएगा इसके अंदर तो जैसे अभी हमारे इसमें post में कर दो देखेंगें तो कोई category नहीं है offline के अंदर अगर आते हैं post के अंदर category तो यहाँ पर आपको available मिलेंगी कुछ इस तरह से अब हम इसी काई demo एक लेना चाहरे हैं कि यह क्या यह काम करता है किस तरह से काम करता है तो देखिए export क्या लेके जाना चाहते हो जैसे यहाँ पर देखो post page landing theme builder items project हम post की बात कर लेते हैं all categories and यहाँ से download export file यह मैं पास एक file आगे है अब हम लोग live के अंदर आएंगे import पर click करेंगे run importer upload file and import यहाँ सबसे पूछा जाएगा import author admin है या कोई और है तो हम यहाँ से बोलेंगे अडमीन ही है download and import file attachment तो file यह नहीं कर पा है fail to import media this all बैसे अब दन हो चुका है तो photos आपको manually डाल दी नहीं है उठाके कोई दिकत नहीं है switch to categories क्या दिखाई देता है data आगया अब ना तो इस तरह से काम हो जाएगा all posts में आएंगे तो जितनी हमने posts वहाँ पर बनाई थी वह सारी posts यहाँ पर available है तो यह data भी आपको इसमें आ चुका है इसके अंदर so इस तरीके से हम लोग अपना offline कोई particular page या entire website अगर लेके आनी है तो लेके आ सकते है इस तरह से clear हुआ yes sir तो आज की class में मेरी तरह से wordpress यहाँ पर over होता है next class हम लोग SEO की practice इसके नदर start करेंगे ठीक है तो वन मन्त का wordpress होता है लेकिन regular class होने की बज़े से हमें यह benefit मिला 12 class होती है तो जैसे आप यहाँ देखेंगे 1234567891011 11 classes में हमारे यह अला part खतम अगे नहीं तो यह काम आपका महीने बर का था और बहुत ज्यादा भी नहीं बहुत आराम आराम समझें सारी चीज़े इसके अंदर समझी है तो आपका काम यह कि wordpress की सारी चीज़ आप चला के देखें अगर कोई difficulty किसी तरह की अगर हम लोग face कर रहे हैं तो उसके बारे में discuss करें आप हम अब जो काम करेंगे next class से वह हमारा रहेगा SEO के ऊपर कि SEO क्या होता है क्या क्या उसकी practices है जो हमें use करनी होती है एक static site के अंदर या wordpress based website है उसके अंदर फिर हम लोग बात करेंगे Google search console की फिर हम लोग बात करेंगे Google analytics की फिर हम लोग बात करेंगे Google ads की और उसके बाद आप लोग का होगा react और आपका ये खत्म हो जाएगा तो इस month में हमारा SEO और आपका analytics और Google ads ये part आपका अच्छे से खत्म हो जाएगा और next month आपका हो जाएगा react complete ठीक है तो अच्छे से प्रैक्टिस करिए मिलते हैं next class में कोई doubt हो तो वो पहले discuss कीजिएगा फिलाल आपको मैंने live करना सिखा दिया है एक चीज कीजिएगा कि कि किसी भी company के अंदर अपना portfolio अगर आप दिखाना चाह रहे हैं ठीक है तो कोशिस करें कि अपनी hosting होस्टिंग आप खरीद के फिर उपर काम करें होस्टिंग चाहिए तो आप मेरे से ले सकते हो 1000 रुपीज पर एर के हिसाब से मैं आपको बहुत ही सश्टिंग प्रवाइड करा दूगा होस्टिंगर की ठीक है जिसके अंदर आपके पास space वगरा सारी चीज़े unlimited रहेंगी ठीक है अगर कई लेना चाहता है तो बताएगा बाकि domain वगरा आप अपना खुद से खरीद सकते हैं कि जो भी आप domain चाहें और प्रापर तरीके से अपना portfolio बनाके जब तक job place नहों उस link को दीजेगा कोई भी anonymous link नहीं देना तो एक impact अच्छा नहीं जाता है और यह सारी चीज़े आप देख रहे हैं यह सारी चीज़े आप पड़े तरीके से सीख भी पाएंगे इसके लिए कुछ कहना है किसीने कुछ पूछना है तो बताएं लास्ट की वीडियो लास्ट की वीडियो नहीं मिली मैं चेक कर लेता हूँ शयाद पॉब्लिश का बटन दबने से रह गया होगा अपलोड तो होगी वीडियो एक सेक्ड मैं चेक करता हूँ हाँ आपको वुकमर से प्रड़क्ट वेरिशन कराया थे ना लास्ट वीडियो आपकी लाइव है चेक करो उसी प्लेलिस के अंदर आपको अविलेबल हो जाएगी चेक करके दाओ मुझे हाँ जी कौन कुछ कहना चाहरा है बताईए सर क्लास की वीडियो कहां अपलोड कर मतलब कहां मिलेंगी ये जालाल अपने चेक कर देता हूं आपको बिल जाएगा ठीक है जलाल अदीन और ये बताऊं चुट्टिया क्यों कर लीती सरी बीच में अपने जालाल फीवर हो रहाता आरे यार तो ओनलाइन क्लास तो ले लेते ना पांच चुट्तिया इस वरह से नाइशे थी तो इस वरह से बहुत आप आदा अब मैं आपको क्या कहते है लिंक दे दूँगा वह से गोत्रू कल लेना चीज़ों अब भूमिका जारा बटा चेक करता हूँ महा पर वीडियो आ रहा है लास्ट क्लास वाना आजए सर्व याद हाँ ठीक है तो आज का मैं अभी अपलोड कर देता हूँ आपका तो वह लिंक भी अविलेबल हो जाएगा ठीक है और फिर आपका नेक्स क्लास में लोग वैसी वाले पार कुपर काम स्टार्ट करी रहे हैं ठीक है चलीजी तो वाइंडप करने क्लास का और मिलते नेक्स क्लास में तक तक आप लोग ट्राई कर ले कोई डाउट केरी किसी तरह को तो नोट डाउन कीजी और उसको पहले डिसकस कीजीगा ठीक है थैंक्यू थैंक्यू सर्